गूड बॉर्निंग स्टूडेंट्स ये है आपका चैप्टर दस चल रहा है और चैप्टर दस क्या है भाग सीखें इसमें हमने कल पेज नमबर 36 एक्सरसाइज 20 है इसके हमने कोशन 1,2,3 क्या था अब आज हम प्रेशन 4 से स्टार्ट करेंगे प्रेशन 4 क्या है अब है को एक दुकानदार ने 20 कौपियों का मुल्य दो सो रुपए बताया पता ये कौपी का मुल्य कितना होगा तो देखिए 20 कौपियों का मुल्य है कितना है दो सो रुपए तो एक कौपी का मुल्य होगा कितना होगा दो सो को भाग देंगे हम 20 से ठीक है 20 को दो सो को भाग दीजिए 20 से तो देखो क्या आएगा 20 एक कम 20 और ये 0 20 को हम 20 से हम 0 को भाग देंगे तो क्या आएगा 0 यानि एक कौपी का मुल्य कितना होगा 10 रुपए ऐस हमें फिर है प्रश्म पांच चिराग ने 77 चौकलेट 11 सदस्यों में बराबर बराबर बाट दिये तो बताए प्रत्येक सदस्य को कितनी चौकलेट मिली 77 चौकलेट 11 सदस्यों में बराबर बाट दिये तो प्रत्येक को चौकलेट है कितनी 77 और सदस्य कितने हैं 11 तो प्रश्म पांच ग्यारस अदस्यों में चौकलेट बाटी जारी है कितनी 77 प्रत्येक सदस्यों में चौकलेट बाटी कितनी बाटी गई है 77 चौकलेट तो प्रत्येक को प्रत्येक सदस्यों कितनी चौकलेट मिली प्रत्येक मतलब एक को प्रत्येक लिख देती हूं मैं प्रत्येक सदस्यों को चौकलेट मिली कितनी मिली 77 को भाग देंगे हम 11 से अब 77 को हम 11 से भाग देते हैं तो क्या तर 11 साथ 77 यानि 7 चॉकलेट मिली कितनी मिली? 7 चॉकलेट मिली फिर है प्राश्म 6 एक अक्षा में 75 चात्र हैं वे 5 पंक्तियों में बराबर बराबर बैठे हैं तो बताओ एक पंक्ती में कितने चात्र हैं 5 पंक्ती में बैठे हैं पंक्ती पंक्तियों में चात्र बैठे हैं कितने बैठे हैं? पंक्ती पंक्ती में चात्र होंगे कितने होंगे? 75 को भाग देंगे हम 5 से अब देखें 75 को जब हम भाग दे रहे हैं 5 से तो 5 एकम 5 बचे 2 पंक्तियों 25 यानि पंक्ती में कितने इक पंक्ती में? 15 चात्र बैठे कितने बैठे? 15 चात्र बैठे कि प्रश्ण साथ है सोहनपूर गाउं में से एक आदमी 4 घंटे में 36 किलोमीटर चला बताईए उसकी चाल प्रती घंटा क्या होगी? 4 घंटे में 36 किलोमीटर चला तो एक घंटे में कितना चला वो? देखें, कौन है? एक आदमी एक आदमी चार घंटे में चला कितना चला? 36 किलोमीटर तो एक घंटे में एक घंटे में चलेगा में चला एक घंटे में चला कितना चला? 36 को भाग देंगे हम चार से चार घंटे का में बता है ना 36 किलोमीटर तो देखें, 36 को भाग देंगे हम चार से तो क्या एक चार नाम? 36 यानि 9 किलोमीटर चला तो इस तरह से आपके ये चार कॉश्चन हो गए है प्रश्चन 4, 5, 6, 7 और कल हम 8, 9, 10 कम्प्लीट इसको कर देंगे तो आपका होमवग क्या है? आपका होमवग है रिपीट CW एन नोटबुक ये आपको अपनी नोटबुक में कम्प्लीट करना है करना है